सबका स्वागत है आपके अपने चैनल के असले टिटोरियल में बाय और बानो चले स्टार्ट करते हैं फार्मा कोगनोशी जो की यूनिट फॉर पढ़ रहे हैं वी फॉर सेमेश्टर के इसाब से दिखा जाए और यूनिट चैप्टर पढ़ रहे हैं हम लोग डीफार्म फस् फ्लेवनाइट टैनिन बोलटाइल और रेजिलिन चार कंपोनेट को एक साथ पढ़ेंगे इनकी प्रॉपरिटी यूज टेमकल टेस्ट देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिटा समय गवाय हुए और बात करते हैं हम लोग फ्लेवनाइट को फ्लेवनाइट क्या हो और सारे रिंग क्या हो फिनॉल करने छीश ज़ींट हो लगए सबसे होपने डाएज जाते हैं हम फ्लेवन हो फ्लेवनाइट क्या एक पहुत तरहा है स्जाह उत्यंक मात्रम टालत काहने हैं इन एसके Plant metabolism में role काफी है औि अशाल सारी ड्वाएं को हूए Har Forsch यह सारी बनाने को कब काम आता है जैसे कि antiviral anti-tumor and allergic anti-plant anti-inflammatory anti-oxygenดियसे दवाईों के काम बनाने के काम में flavonoids आते हैं ठीक है अब सब्सक्राइब बने बताया क्या थे को दखो क्या है धेर सारे बेंजीन रिंग लगे हुए है तो यह पॉलिफिलालिक जो स्ट्रक्चर होता है इसका जो बेसिक इस्ट्रक्चर होता है उसमें एक कार्बन के सारे और यह पॉलिफिलक पर्फिलॉलिक यह उसमय में धेख रहे हैं स्ट्रक्चर बीयों पक्लिकिसे से 6 सब्सक्राइब कहते हैं कि इसी पोजीशन से उसका जुड़ रहा है और जो बी-रिंग होता है वो पुरीशन नबर-2 से सी-रिंग से जुड़ा होता है यह इसका इसका स्ट्रक्चर आप बनाकर इसको देख़ेगा इसको कॉमन सा होता है ठीक है अ्धिक क्लासिफाई किसे करते हैं उनको छे मेजर सब ग्रूप में इनको डिवाइट किया गया है उसको अभी देखेंगे उसमें क्या है उसमें जो डिपंड करता है डिग्री ऑफ अनसचुरेशन पे उसके रिंग ए और बी और सी के जोड़ने के कαιंक है तो जो बिंग रिंग अईसो फ्लेवैन है non- perspectives है फ्लेवोनेट यह तरी वो समझार्ण यह सब इस पी और किसे पिलते हैं उसमें प्लेवेन बसक्राण है और है ऐन्धों एद्धी यными घ्जी से हमको प्राप्त होते हैं सब्सक्टी से ο्लाप्त होते हैं अब बात प्लेवनाइड्स होगते हैं रिप्ल nickel be करता है माइक्रोप्स के गयल करता है और फायलो आपको फाइटो एलेक्स के तरह काम करता है जो कि पैथोजेंस जितने विए है उनको मारते हैं हमारे बॉडडि में इम्यून सिस्टम को बनाने का mı करते है अ chegou को जाने के लिए से यह शारे कौन हमाइड की सकती है क्या करना इसके सब्सक्राइब करता है क्ल ones में काइड Pokemon करता है is विमारी को भी दूर करता है या एन्टी ऑंकैंसर हम इसके एंसके हं संब चाहते हैं एंडितिया फंक्षन को इंपूब करते हैं ब Camera को बैडबिटीन करेंगा यह एलडील के लेवल को क्या करता है हमारी बॉड़ी में घंटाता है जिससे हमारे बॉड़़ी की प्रॉब्लम्स करते हैं जैए अब यसका अपयोग वाड़ी में होता है अब इस पर देख सकते हैं आसानी से किड्नी फंक्सन को रोकना रिप्रॉप करना गुड टेंटल हेल्ड को मेंटोन करना नर्वस सिस्टम को इंप्रूब करना तो यहां सारा देख सकते हैं कि एंटी oxygen है हमारे body के लिए ठीक है अब हम कैसे पहचानेंगे कैसे कौन कौन से टेस्ट करते हैं तो फ्लेवराइट के टेस्ट होते है तीन सीनोधा टेस्ट सोडियम हैडरोकसाइड टेस्ट और p-dimethyl-aminocyn-aldehyde तेस्ट चैके जिसको टि-अ-य knocked बहुत है है तो अधिक को पहले तेस्ट को सामझ ज़ेते हैं जरूर क्राइट प्ल्क grad ми गलिया तैस्ट में लिए या हमने कुछ पीसिस ऑफ इसका डाला मैंगनीसियम के लाले टुकडे लाल दिये फिर हमने क्या डाला कुछ सील डाला कंसंट्रेटर्ट तो हमको एक पिंग रेड कलर इंडिकेर होता है इसका अगर दिख रहा है इसका मतलब वह क्या है हमारा फ्लेवनाइड है ठीक है और जो अगला वह हम इसका मतल इसको मतले है क्या होता है इस पर जो रिंग होता है यह करता है वह क्रूड ब्रुड्यूस निए थोड़ा सॉर्ट नोट दे रहा को एक्जाम में बहुत कम आते हैं जितना बता रहा होता हूं काफी आपके लिए दूसरा होता है टैनिन तो टैनिन के फ्रेंट ये भी एक पॉलिफिनोली कमपाउंड्स होते हैं डिस सिर्षाना जोता है जिश्यर के लिए प्र ये इस can अच्छी होती है सींचन क्या है that of higher capture और इस रिए limit जिट डिजीस लाइक डैरिया और यूज अप लेडर इंडस्टिश ठीक है न जो टैनिन होते हैं उसका यूज लेडर इंडस्टिक बहुत होता है और इसके साथ साथ यह हमारी बोड़ी में एंटिसप्टिक की तरह भी काम करते हैं ठीक है प्रॉपर्टिस की बात के यालोव ψ लेकर light brown तक होता है यह मारफरस फार्म में होते हैं 법सिकली प्लांट से मिलते हैं और यह कहां कहां इसके लेडर में ड्राइंग में फैबरिक और मैकिंग अदवरा सियाह ही बनाने में इसका काम काफी होता है इसका जो सलूसन होता है वह ऐसर्डिक गुसेश का उ होते हैं और इनके जो सलूशन होते हैं वह साथ वह क्या होते हैं जो सलूसर होते हैं वह ऐल्कुलाइट को ग्लाइकोशाइट प्रोटीन को प्रेसिपटेट करने के लिए हेलफुल होते हैं ठीक है अब इसका प्लांट में हमारी बॉड़ी में क्या क्या यूज है तो इसको रोट से हास बना लीजेगा यह इंफ्लामेशन को में काम आता है बंस में काम आता है एंटी डारियल भी होता है ठीक है यह काडिया ग्लाइकॉसाइड की तरह भी हल्प करता इस सब में टैनिन का बहुत खतरनाक या बहुत बहुत बेहतरी अन्रोल है ठीक है कुछ मेडिसीन का एक्जाम है जिसे कौन को नाम है वह इसका मेडिसीन में यूज है कुछ है बालेशकल एक्टिविटीज में है कुछ इंडेस्टी में यूज है तो सब का यहाप दीखा ए क्लासिफाइग की जाये तेनि lawsuits को तो दो भागों हम बाड़ सकते हैं पहला उता है टू टैनिन और दूसरा होता है तॉझ में फ्रो क्या होते हैं मालचपजू होते हैं हाई होते हैं तो टॉ अ कम होता इसे गैलिक एसिट और फ्लेवर, जो ट्रू टैनिल्स होते हैं, उसको हम फिर से बाढ़ सकते हैं, तीन भागों में, एक हैट्रोलाइजबल टैनिन, दूसरा कंडेस्ट टैनिन, तीसरा कॉंप्लेक्स टैनिस, ठीक है, आपस में जब वो जूड़ है, हैट्रोलाइजबल टैन और यह होता है, इलेगी टैनिन, ठीक है, तो इसको ध्यान से देख लिएगा, यह क्लासिपिकेशन जरूर याद कर लिएगा, अगर पूछता है, तो इसको बना दीजेगा, काफी रहेगा, ठीक है, अब हैट्रोलाइजबल टैनिन, जिसको आसानी से एसिड या एंजाइम क पारिट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्रीट्री इसको वोलते हैं, फ्लैबोफिनिंस, ठीक है, फ्लैबोफिनिस कहते हैं, जान दीजेगा, बाकि इसका एक्जांपल दी है, गैटेकॉल, आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, ठीक है, स्टिरोटे णिलस क्या होता है, कि यह एक तरह सा टैनिंस बिसिकली होते नहीं है, यह ग्र मुइं Papayan और णर वहारे विएावर टेस्ट नहीं परोपार्टी्स होती है ने इसलों lying को median मानते है यह हमआरे होते है mutant होता है इंसलन और फेनजेंस ळेस्ट होता है और त Singh वोता है यह तीन प्रकार के टेश्ट होते हैं कि याद रकिंगा और उस्ट है जिसे match stick test है, test with fairictoride, पांच test है, तो फांच तेस्ट हम बात करेंगे, पहला है gelatin test, ठीक है, इस भी क्या है, to a solution of gelatinin, एक को solution of 1% gelatin and 10% sodium chloride, ठीक है न, जब्या करेंगे, कोई भी हम, जो sample है, gelatin का, उसमें, हमारा तैनिन है, उसमें 1% जलेंगे, जलेटिन का सलूसन और 10 परसंट डालेंगे हम सोडियून क्लॉराइट उसको डालने बाद क्या होगा उसको मिक्स करेंगे तो एक सफेद रंका ज्ञागता का वाइफ बफ कोलर हमको प्रेसिपिटेट मिलेगा अगर वह मिल रहा है इसका मतलब जलेटिन टेस्ट पास है यह हम हमारा कमपोंब टैनीन है स्किन के ऊपर इसका क्या होता है कि मैं इसक किया करते हैं कोई में क्रेंते हैं थीं के उसको क्या करते हैं करेंगे सबस्क्राइबं फिर वाफ यह करने के बिष्ट करने के ऊपर जॉनफशन सल्फएट को быстрorry करें और इसमें सोडियूम ऐसेट फॉसफेट को घ्राल के हीट करते है फिर धंडा करते हैं अगर हमको बलकी कलर मिल रहा है तो उसमें तैनिन सबलेबल है ने टेज़ इसको वोलता है कैटशें के डिये कि तीG करते हैं तोbucks निकाल करके जलाने के जलाने के बाद करते है हैं टिवर कछा तेखिसं के साथ मास्ट करके डलाते हैं अगर इसको सबसां Philippines कि prohibस कि त्रके वहाल तरह से फैरिक लॉराइट के साथ टेश्ट करते हैं उसमें असीकलत नोषिन के साथ मिलाते हैं अगर वो भूलएट या ग्रीन कलर दे रहा है इसका मतले वू टैनीन है इसको लिख लीजे इसको याद कर लेज़ेगा तो अब हम बात करेंगे वॉलटाइल ऑईल की वॉलटाइल क्या होते हैं तो आप जानते हैं कि जो प्लांट से कुछ ऑईल मिलते हैं जो वॉलटाइल नेचर के होते हैं और इनकंदर खुष में बहुत अच्छी होती इनको अरवेटिक ऑल भी कहत प्रे क्या जाता है कि या इन noleiddel ऑज गाते हैं इनको इस यह कैते हैं क्ले इस यह करते हैं क्या क्या इसनिव जए कि बहुत और भी जांगे है अगे बात करें कि क्या-k ya कै समय ज् सारीom की और पर यूज किर आया आप देखते हैं कि हम लोग जो खाना बनाते हैं तो नी त कई चीज लालते हें. जो सारी चीजे क्या होती है? मसाले की तरह यूज होती है. और फ्लाय जिस में हम आएट करेंगे उसमे फ्ल्यवर मिलेगा. त्छा ठीक है कारविनेटिक के तरह होता है इसके साथ यह परफ्यूम, सोप और कॉस्मेटिक बनाने भी इसका यूज काफी अच्छी से होता है प्लांट्स तो इसका क्या यूज है ये बिसंगले प्लांट में डिसेग्रिवेबल टेस्ट और अर्डर होने करण करता है ये जो दूसरे एनिमल्स होते हैं जो चरते हैं घासों को अगर इनकी महग थोड़ी से अलग हो जाती है इसके वकारण जिसके जन्तु है उसको चरते नहीं है नहीं बच जाता है इसकी जिव जिन्दगी बच जाती है और इसके जो फ्लावर होते हैं इंसक्ट को अट्राइट करते हैं ताकि पॉलिनेशन हो सके इपनी महग से ठीक है प्रोपर्टीज क्या है क्या नेशन होता है करेक्टरिस्टिक और होता है मतलब इसका जो म में कीक ऑले हैं तो वाटर में एंसिबल होते हैं इसके साथ क्या होता इनका सरूजे एस्टर में अलकोहल पे और ऑर और डिस्थाल debt क्लासिफिकेस्टिकेस्टं कैसे कर सकते है उससे पर टीर्पेंड करता है कि जह उन्ह אנ लाल है उसके नंदर केमिकल कंपॉंड काउंप नेचर के बिश्चा कर सकते हैं जा फीर फेनोलिक बिली बॉल टाइल अइल से लिए उसमें कौन सी कमिश्ट्री है थिक है अब यहां लुट आपने जा रहा है रेजिन आप जानते फ्रेंट आपने गॉंद का नाम शुना होगा जब खार में बंता है बच्चा होता है तो उस निखुट निकलता है थोड़ा सा विस्कस होता है, जो सूक जाता है जो च λέता है, उसी को गोंद कहते है इंडरीजी में Raising कहते है ठीक है, जी जो रे Same word वो फ्रेंच भासा के resin स्व 정도로 स्वख से आया जो कि किसी भी plant के exudes, मिलब उसके exudes less part, बहलब कि कि अगा plant कोई in season दीजे, cow दीजे, cut दीजे, तो वहाँ से जो liquid निकल रहा है, वो उसका exudes कहा जाता है, ठीक है, इसको sinonimim rosin भी कहते है, properties की बात कर लेते है, physical, chemical, solubility, तो physical property क्या होता है, यह hard होते है, कड़े होते है, transparent प्य वोता ही में क्यों सब्सक्राइके एस्पलिप्यज्क, पाहिए सयवे ह। र ये जू रजन आर्ट्स से बाल यकोष्टर अचाने, पाहिए लाइव खलाएगा है पांने है क्लाइप के मिलने याज़ आएगा रजसीं और शैंटों और गया है कमिकल क्लासिफिकोशन साब से हम दो घालत رागों को क्लासिफाइई कर सकते हैं दो प्रकार ये पहले थे पैले प्लस्पान क्लासिफिकेशन इसे उसमें है कॉनिफेरस रेजिन तो बारमडेसी तो रेजिन इस्टर होता है उसमें क्या क्यमेस्ट्री है रेजिन फिनॉल होते हैं ग्लुकोस रेजिन होते हैं और रेजिन होते हैं ठीक है यह अलग-अलग क्यमेस्ट्री के बैसिस पे उसको ड्वाइड कर सकते हैं उस एक्जामपल दिये हैं आपके केमिकल रेजिन के वह य रेजिन एचिट का इस्टर का इलकोफल का फिनॉल क्या है इसब आगे आपको डिटेल पर ला लेकिन आप यहां से एक्जामपल इसको कॉपी में जरूर लिख लीजेगा ठीक है उसी तरह से यह उसके रेजिन का इसेंसियल ऑल की गम के साथ गम रेजिन का जामपल ओल्यो रे भी form 4 semester का खतम हो गया बहुत बहुत मुबारक हो आपको बस एक unit बचा है unit 5 वो भी मैं देखता हूँ कैसा है क्या है उसको भी बहुत जल्दी खतम कर दूँगा तो कोगनोसी से कहानी खतम हो जाएगी और कोगनोसी हम लोग लगबग खतम कर चुके है और यह semester बहुत बहुत लोग लिंदी है और सब्जेक्स बहुत दंबे लंबे हैं तो मेहनत आप continue रखिए आप बिल्कुल धेले मत पढ़िए lockdown को पूरा फायदा उठाई और दिन रात पढ़ाई के रिए बाकी मैं आपको साथ हूँ ठीक है चलता हूँ खुदा हाफिस